आज हम clay brush देखने वाले हैं। clay brush को किस तरह से यूज़ करेंगे हम अपने मॉडल के साथ में। तो उसके लिए हमें सबसे पहले अपने यहाँ पर ब्रश जो है, यहाँ पर अभी standard brush है, इस जगह पर हमें एक्टिवेट करना पड़ेगा clay brush. तो उसके लिए हमें अपने कीबोर्ड से बी बटन दबाना है, बी फॉर ब्रश, एंड उसके बाद सी बटन दबाना है, सी फॉर क्ले। तो यहाँ पर आप देखोगे एक clay brush आ रहा है और इसका कोड है एल। अगर आप कीबोर्ड से एल बटन को प्रेस करते हैं ये ब्रश आपका एक्टिवेट हो जाएगा, या फिर यहाँ पर आप क्लिक भी कर सकते हैं माउस से। तो आप देखोगे जो आपका ब्रश था यहाँ पर अब क्ले एक्टिवेट हो गया है। कभी भी आपके मॉडल में आपको लगता है कि कोई ऐसा पार्ट है जो अंदर को धंसा हुआ है जहाँ पर जिसको ऊपर उठाने की ज़रूरत है, तो आप clay brush का यूज़ करके वहाँ फिलिंग कर सकते हैं। क्ले बेसिकली मिट्टी को क्ले बोलते हैं हम। तो आपने कुम्हार को देखा होगा कि किस तरह से वो अपने जब घड़ा बना रहा होता है तो मिट्टी को जहाँ पर जगह खाली होती है वहाँ पर मिट्टी को फिल करने के लिए यूज़ करता है। तो यहाँ पर क्ले का उसी तरह से यूज़ करेंगे, देखते हैं कैसे करना है। तो clay brush है, अगर हम चाहते हैं कि इसका ये हिस्सा चीक्स थोड़ा सा ऊपर उठना चाहिए तो ये क्ले clay brush एक्टिवेट है। हमें बस यहाँ पर आपको ये देखिए ये ये क्ले ऐड होती जा रही है। यहाँ पर हमने क्ले को ऐड कर दिया है, ये देखिए यहाँ पर ये इस तरह से आप हल्का हल्का चलाएंगे तो इसकी एक लेयर इसने ऐड कर दी है। देखिए हमने एक स्ट्रोक में चला दिया है। उसके बाद आप इसको शिफ्ट बटन प्रेस कर सकते हो और शिफ्ट के साथ चलाएंगे तो देखिए ब्लू हो रहा है, शिफ्ट बटन जैसे ही प्रेस करोगे। तो आपको बता दें इससे पहले जितने भी ब्रश हमने यूज़ किए हैं, अगर शिफ्ट बटन कभी भी प्रेस करते हैं तो वो ब्रश फिर स्मूथ ब्रश की तरह बिहेव करने लगेगा, तो ये आपकी स्किन को स्मूथ कर देगा। तो देखिए हमने clay brush से वहाँ पर मिट्टी को फिल किया, उसके बाद स्मूथ ब्रश से स्मूथ कर दिया। तो देखिए इसके चीक्स जो हैं अब फ्लैट हो गए हैं। ये आप इसको अंडू करके अगर देखेंगे तो पहले चीक्स इसके कैसे थे यहाँ पर देखिएगा, थोड़ा सा हम पीछे करते हैं, ये यहाँ पर ये देखिए चीक्स में इसमें डेप्थ आ रही थी, ये देखिए इस जगह। लेकिन जैसे हमने क्ले लगा दिया ये और उसके बाद स्मूथ कर दिया क्ले लगाने के बाद में इसके चीक्स ऐसे आ गए। हम चाहते हैं इसके चीक्स थोड़े से और उठे हुए होने चाहिए। अगर हम clay brush को ऐसे चलाएंगे, ये स्ट्रोक अभी हम क्लिक करके रखा हुआ है देखिए यहाँ पर, तो एक ही स्ट्रोक में ये क्ले ऐड कर रहा है और देखिए ये ले, एक ही लेवल पे हाइट उठा रहा है, ये एक सिंगल लेवल दे रहा है। अगर हमने स्ट्रोक को छोड़ दिया और फिर से अगर क्लिक किया तो देखिए दूसरी हाइट पे ये लेयर उठा रहा है और फिर ये दूसरी हाइट तक ही रखेगा। यहाँ पर देखिए अब इससे ऊपर नहीं उठ रहा है, लेकिन अगर आपने फिर से एक तीसरी बार थर्ड टाइम पे क्लिक कर दिया तो थोड़ी सी हाइट उसने और दे दी, अब उसी हाइट पे ही रहेगा, वो आगे नहीं उठेगा। ये देख सकते हैं। तो फिर से देखिए यहाँ पर अगर आपने क्लिक किया हुआ है और क्लिक करके रखा हुआ तो देखिए अब अगर उसके ऊपर दोबारा चला भी रहे हैं तो ये उससे ज़्यादा नहीं क्ले को ऐड कर रहा है, राइट। एक ही लेयर इसने बनाई है। पर अगर क्लिक छोड़ते हैं और दोबारा से चलाते हैं तो देखिए अब दूसरी हाइट इसने अभी डाली है। तो आप अगर आप कंट्रोल में रहेगा ये ब्रश आपके कि आपकी जो हाइट है वो बढ़ती ना चली जाए यहाँ पर, तो इस तरह से आप यहाँ पर कर सकते हैं। ये देखिए अगर आपको लगता है बहुत सारी हाइट ऐड करनी है तो आप मल्ट कई सारे स्ट्रोक्स में इसको डालिए। देखिए ये उठाता जा रहा है क्योंकि हमको इसको कई सारे स्ट्रोक्स में उठाना था। आपको अगर ऊपर इसको नहीं उठाना है तो आप एक ही स्ट्रोक से चलाइए, जैसे हमने यहाँ पर चलाया था ये। अब शिफ्ट के साथ आप प्रेस करके इसको मर्ज भी करा दीजिए क्योंकि ये थोड़ा सा सरफेस इसकी हमने रफ कर दी है तो स्किन स्मूथ दिखनी चाहिए। ये देखिए अब इसके गाल थोड़े भरे भरे से लग रहे हैं। यहाँ पर आईब्रो का एरिया उठना है तो यहाँ पर थोड़ी सी क्ले ऐड करनी पड़ेगी, फिलिंग करनी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, इंटेंसिटी हमारे पास में 50 है, अगर हम फुल कर देते हैं इंटेंसिटी तो ये क्ले थोड़ी सी ज़्यादा ऐड करेगा हर लेयर में। ये देखिए अब हम क्लिक करके चला रहे हैं, एक एक स्ट्रोक पर क्लिक कर रहे हैं ताकि ये लेयर उठाता चला जाए। अगर हम एक ही क्लिक करके चलाएंगे तो ये लेयर उठाएगा नहीं। ये देखिए बस एक बार ही लेयर उठाएगा, उसके बाद नहीं उठाएगा। तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं बार बार ताकि ये हर बार ही एक नई लेयर उठाए, नई क्ले ऐड करे ये। और शिफ्ट के साथ में आप इसको मर्ज कर सकते हैं, बढ़ा देते हैं। देखिए ये क्ले ऐड हो रही है यहाँ पर ये। अब हम एक ही स्ट्रोक चला रहे हैं, देखिए उससे ज़्यादा हाइट वो नहीं उठा रहा है। ये देखिए एक ही हाइट पर इसने ये ऐड किया हुआ है। ये अगर हम इसको उठा देते हैं जस्ट कि देखिए एक क्ले ये चलाया और फिर इसके ऊपर एक और चलाया, फिर क्लिक करते जा रहे करते जा रहे, तो ये देखिए ऊपर उठाते जा रहे हैं। ऐसा नहीं चाहिए, ऐसा अगर आपको फीलिंग ज़्यादा चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हो, नहीं तो आप वापस से एक बार क्लिक करके आ, क्लिक करके ऐसे चला रहे हैं। ये देखिए ये देखिए ये देखिए, तो ये हाइट ज़्यादा ऊपर नहीं उठने देगा और आपका काम भी हो जाएगा। उसके बाद आपको इसको शिफ्ट के साथ मर्ज करना है या कुछ भी करना है आप करा सकते हो। ये तो देखिए क्ले, तो मसल्स वगैरह बनाने के लिए इसका बहुत अच्छा यूज़ होता है। आप आल्ट के साथ भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप आल्ट के साथ यूज़ करते हो तो क्ले ऐड करने के बजाय वो देखिए एक एक लेयर से क्ले हटा रहा है, फिल करते जा रहे हैं। ये देखिए अगर आपने स्ट्रोक कई सारे स्ट्रोक में किया तो बहुत ज़्यादा ये करेगा, अगर एक ही स्ट्रोक के साथ कर रहे हैं तो उसी हाइट पे ये नीचे की तरफ लेके जाएगा आपके ब्रश को। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर भी आल्ट के साथ चला रहे हैं और क्लिक करके ये ऐसे ऐसे चला रहे हैं। तो ये ऑल्ट के साथ हमने इसको यूज़ किया, जहाँ पर ये मेस को नीचे की तरफ ले जाएगा इस तरह से।
तो हमने ऑल्ट के साथ भी यूज़ कर लिया है, राइट। शिफ्ट के साथ हमने देख लिया कि ये स्मूथ करता है, ये देखिए लेयर को स्मूथ कर रहा है, मर्ज करा दिया। और अगर ऑल्ट प्रेस नहीं कर रहे हैं तो ये क्या करेगा, लेयर को ऐड करेगा यहाँ पर। तो मसल्स डालना है या कोई खाली जगह उसको फिल करना है तो हम इसका यूज़ करेंगे। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। बस इसको सिमेट्री के साथ और आपको यूज़ करना है। तो आप जाएंगे यहाँ पर ट्रांसफॉर्म में और सिमेट्री का ऑप्शन एक्टिव सिमेट्री ऑन है, एक्स में सिमेट्री बना रहा है, तो देखिए दोनों साइड में ये चल रहा है। तो अगर हम अभी क्ले ऐड करेंगे तो ये दोनों साइड में क्ले ऐड हो रहा है, देखिए। तो आपने ये clay brush को देख लिया। तो जब भी आपको फिलिंग का काम करना होगा या मसल्स वगैरह बनानी होगी तब इस ब्रश का आप यूज़ करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ब्रश के साथ में। Thank you.